बाल धी विशाल विकराल ज्वाल जाल मानो लंक लीली बेकु कैल रसना पसारी है। क्या दो व्योम बीथिका भरे है भूर धूम केतु, दुष्ट मारे बेकु भारतीय वायुसेना धारी है। नमस्कार, मैं जनवक्ता श्रीओम गौतम और आज का जो मंगल है वो वाकई में सुमंगल हो गया है। भारत में आज चारों तरफ खुशी की लहर है, क्योंकि 14 तारीख को भारत मां के 40 सपूतों को जिस aish-e-Mohammed ने एक कायराना हमले में बलिदान होने को मजबूर कर दिया था, आज उस देश की वायुसेना ने अपने वज्र प्रहार से 300 से ज्यादा उस aish-e-Mohammed के म्लेच्छ जिहादियों को जहन्नुम पहुंचा दिया है। और इसकी पुष्टि न केवल भारत की सरकार ने की है, Pakistan की तरफ से भी उसके विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी ने स्पष्ट कहा है कि भारतीय वायुसेना ने LoC पार करके आज हमारे यहां हमला किया है। अगर दूसरे शब्दों में देखा जाए तो ये हमला हमने LoC पार करके नहीं किया है, बल्कि कश्मीर में किया है, जो भारत का ही एक हिस्सा है और Pakistan समर्थित आतंकवादियों के वहां पर कैंप चल रहे थे। सबसे बड़ी बात इस हमले की यह है कि इसकी जो टाइमिंग है, इसकी जो एक्यूरेसी है और इसकी जो मारक क्षमता है, उसको देखकर आज दुनिया के सारे देश दांतों तले उंगली दबा रहे हैं कि क्या ये वही भारत है जिस पर तमाम हमले होते रहते थे, आतंकवादी अटैक होते रहते थे और इसकी सरकारें केवल कड़ी निंदा किया करती थी या फिर अमेरिका और यूएन से जाकर गुहार लगाया करती थी, देहाती औरत की तरह से अमेरिका से शिकायतें किया करती थी। आज उसी भारत की वायुसेना ने अपने जो विमान थे, जो जेट विमान थे, जो जंग खा रहे थे, उन जंग खाने वाले विमानों को जमीन पर उतारा और उसके बाद एक बड़ी योजना के साथ Pakistan को और Pakistan में बैठे हुए आतंक के आकाओं को यह जवाब दे दिया है कि अभी तो ये अंगड़ाई है, आगे और लड़ाई है। Pakistan भी ये बात जानता है कि ये शुरुआत है, ये बदला नहीं है, ये बदले की शुरुआत है। इसका अंजाम क्या होगा ये पूरी दुनिया देखेगी। भारत की वायुसेना ने अपनी शुरुआत की है, अभी भारत की वायुसेना में बहुत से विमान बचे हुए हैं। ये तो मिराज यानी कि वज्र की परीक्षण था, उसके बाद तेजस भी है, उसके बाद हमारे पास सुखोई भी है। इन सभी विमानों का टेस्ट होना है और ये सारे टेस्ट होंगे उन म्लेच्छ आतंकवादियों के ऊपर और उन आतंक की फैक्ट्रियों के ऊपर जिसका संकेत भारत के प्रधानमंत्री ने अभी दो दिन पहले दिया था।
जब उन्होंने कहा था कि आतंक की फैक्ट्रियों पर ताला लगाने का समय आ गया है, तो भारत के ही कुछ Pakistan समर्थक राजनीतिक दलों ने इस बात की हंसी उड़ाई थी। कांग्रेस पार्टी जैसे राजनीतिक दलों के नेता ये कह रहे थे कि 10 दिन हो गए Narendra Modi केवल बातें पर बातें किए जा रहे हैं, बदला कब लिया जाएगा। आपको याद होगा कि जब छोटी सी सर्जिकल स्ट्राइक हमने की थी, तब भारत की तमाम पार्टियों के गद्दार नेता भारत की वायुसेना से, भारत की सेना से सबूत मांग रहे थे। इस बार वो सबूत मांगे तो जनता उनके सर पर जूते मारेगी। वो अच्छी तरीके से जानते हैं कि सबूत मांगने पर उनकी जनता में पिटाई हो जाएगी। यही वजह से है कि जैसे ही ये न्यूज ब्रेक हुई, समाचार चैनलों पर ये न्यूज चलने लगी, उसके बाद उन गद्दार पार्टियों के गद्दार नेताओं ने भी वायुसेना को सलाम करना शुरू कर दिया। ये होती है शक्ति की ताकत। शक्ति में भक्ति होती है, आपने सुना होगा। यही है उस शक्ति की भक्ति कि जब भारत की वायुसेना ने अपनी शक्ति दिखाई तो जो लोग Pakistan के समर्थन में भारत की सेना के ऊपर, भारत की इंटेलिजेंस के ऊपर, भारत की सरकार के ऊपर सवाल उठा रहे थे, आज वो उसकी जय जयकार करने के लिए मजबूर हो गए हैं। आपको याद होगा कि हम पहले दिन से कह रहे थे कि इस बार वायुसेना हो या सेना हो या नौसेना हो, इन सभी तीनों अंगों को खुली छूट दे दी गई है। वो कब, कहां, कैसे और किस पर प्रहार करेंगे ये उनके ऊपर छोड़ दिया गया है, क्योंकि भारत की सरकार को और इस देश की 130 करोड़ जनता को अपनी सेनाओं पर पूरा विश्वास है। आज उस विश्वास की बानगी देखने को मिली जब मंगलवार के दिन इतना बड़ा सुमंगल समाचार हमको सुनाई दिया। सुबह तीन बजकर तीस मिनट से यह कार्रवाई शुरू हुई और तीस मिनट से भी कम समय में Pakistan के 12 ठिकानों पर, यानी कि कश्मीर के जो Pak ऑक्यूपाइड कश्मीर है उस जगह के 12 ठिकानों पर Balakot, चकोटी और मुजफ्फराबाद में हजारों किलो के बम गिराए गए और उसका नतीजा ये हुआ कि मसूद अजहर का जीजा यूसुफ अजहर Balakot में मारा गया। उसके साथ साथ 12 जगह पर 300 से ज्यादा ये दहशतगर्द, ये गद्दार जिहादी आतंकवादी मारे गए, जो कि तैयारी कर रहे थे भारत में बड़े जिहादी हमलों की, बड़े फिदायीन हमलों की, उनको नेस्त नाबूद कर दिया गया है। Pakistan पूरी तरह से दहशत में है। आज जिस तरीके से उसके समाचार चैनलों पर गाली गलौज हो रही है, वो अपनी पीठ थपथपा रहे हैं कि हमने भारतीय वायुसेना के विमानों को मारकर भगा दिया, डराकर भगा दिया। वो अपनी चप्पलें छोड़कर भाग गए, लेकिन वो अंदर ही अंदर जानते हैं कि तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर जिस तरीके से उनकी सेना के एक मेजर ने, मेजर जनरल आसिफ ने ये बात पुष्टि कर दी थी इस बात की कि भारत की वायुसेना LoC क्रॉस कर चुकी है। इससे बड़ा सबूत क्या होगा? अरविंद केजरीवाल, कांग्रेस पार्टी के राहुल गांधी, ममता बनर्जी, अगर तुम लोगों को सबूत चाहिए तो वहां से 100-100 ग्राम बम भी ले आओ, या फिर पब्लिक के बीच में जाकर आज सबूत मांगो, भारत की जनता तुम्हें सबूत दे देगी और केवल ऐसा सबूत देगी जो जिंदगी भर तुम्हें याद रखेगा। क्योंकि ऐसे ही लोग हैं जो Pakistan समर्थित, जिस तरीके से तीन दिन से वह बयानबाजी हो रही थी जम्मू कश्मीर में, पहले कांग्रेस पार्टी के एक नेता ने बयान दिया कि विद्रोह हो जाएगा, उमर अब्दुल्ला आगे आया, उसने कहा कि जम्मू कश्मीर की जो जनता है वो भारत की सेना के खिलाफ खड़ी हो जाएगी। उससे भी आगे बढ़कर महबूबा मुफ्ती ने कहा कि हम दूसरा झंडा उठा लेंगे। आज उन लोगों से पूछना चाहिए कि किस किस को झंडा उठाने की उम्मीद जगी हुई है, क्योंकि फिर भारत की सेना और भारत के जो अर्धसैनिक बल हैं अभी जो जम्मू कश्मीर में बैठे हुए हैं वो उनकी खबर लेने को तैयार हैं। शुरुआत हो चुकी है, इस शुरुआत का अंजाम क्या होगा ये पूरी दुनिया देखने के लिए बड़ी उत्सुक है। सबसे पहले उत्सुकता तो इजराइल वालों को होगी कि हमारा मित्र हिंदुस्तान, जिसको कि हम कह चुके हैं कि जब जहां जैसी भी जरूरत होगी हम आपके साथ खड़े हैं, वो इजराइल भी देखना चाहता है कि भारत का ये जो नई सरकार है, नया जो जोश है, वो किस हद तक आगे जाएगा, कितना खौफ पैदा करेगा इस आतंकवाद की फैक्ट्री Pakistan में। और वो खौफ का नज़ारा तो भारत के अलावा पूरी दुनिया देख रही है, जिस तरीके से इमरान खान ने शांति की अपील की थी कल, और हमने उसकी अपील पर काम करते हुए, जैसा कि इमरान खान ने कहा था कि हम खुद परेशान हैं आतंकवादियों से, हमारे हजारों लोग मारे जा चुके हैं, तो हमने आतंकवाद से लड़ने में इमरान खान की मदद कर दी है। जम्मू कश्मीर के उस हिस्से में जिसे Pak ऑक्यूपाइड कश्मीर कहा जाता है, हमने 300 दहशतगर्दों को मारकर Pakistan की जनता को भी आतंकवाद से बचाने का काम किया है। यह बदला नहीं है, यह तो शांतिपूर्ण एक आत्मरक्षा का प्रयास है जो केवल हमने अपने लिए नहीं किया है। ये तो हमने उस इमरान खान के रोते हुए वक्तव्य के आधार पर किया है कि वो कह रहा था कि हम भी परेशान हैं, तो इमरान खान तुम चिंता मत करो, हम Pakistan के हर कोने में चलने वाले आतंकी संगठन को, आतंकी कैंप को खत्म करने की ताकत रखते हैं। अभी तो तुमने मिराज का प्रहार देखा है, अभी तो तुमने वज्र का प्रहार देखा है, उसके बाद जब सुखोई से प्रहार होगा तो वो कराची में भी होगा, वो रावलपिंडी में भी होगा, वो इस्लामाबाद में भी होगा, और वो पख्तूनिस्तान हो या बलूचिस्तान, हर जगह जहां तुम्हारी सेना या आईएसआई आतंकवादी गतिविधियां चलाती है उस हर जगह पर होगा। अब न बीच में कोई अमेरिका आएगा, न बीच में कोई चीन आएगा, क्योंकि इस हमले को 10 घंटे के करीब होने जा रहे हैं। उसके बावजूद किसी भी Pakistan समर्थित, किसी भी Pakistan समर्थित आतंकवादी फैक्ट्री समर्थित देश ने अभी तक इसके खिलाफ कुछ नहीं बोला है, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर इस बार कुछ बोले तो वो पूरी दुनिया के सामने आतंकवादी समर्थक घोषित हो जाएंगे। इस बात को अमेरिका भी जानता है, चीन भी जानता है, बाकी देशों की तो बिसात ही क्या, क्योंकि बाकी देश तो भारत के साथ खड़े हुई हुए हैं। और इस बार अमेरिका भी खुलकर मुखालफत कर रहा है, जो कि सबसे बड़ा संरक्षक हुआ करता था Pakistan का। यह जीत है भारत के 130 करोड़ लोगों की, जिन्होंने विश्वास जताया तमाम टीवी चैनलों द्वारा भड़काए जाने के बावजूद, तमाम टीवी चैनलों के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में भी इसके लेकर याचिका लगाई गई कि जो लापरवाही हुई थी, जिससे हमला हुआ, जो इंटेलिजेंस फेलर था, उसको सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया उस याचिका को। और जो टीवी चैनल और जो उनके गद्दार पत्रकार ये सवाल उठा रहे थे कि भारत सरकार अपनी नाकामी छुपा रही है, आज उनको छुपने के लिए कोई जगह भी नहीं मिलेगी, क्योंकि उन्हें भी आज भारत की वायुसेना की जय जयकार करनी पड़ेगी। काम ही ऐसा हुआ है। लेकिन इसको आप बदले का अंत मत मानिए, क्योंकि ये शुरुआत है। अंजाम ऐसा होगा कि Pakistan के अंदर बैठा हुआ एक एक शख्स आतंकवाद के नाम पर बोलने से पहले 10 बार सोचेगा कि कहीं भारत की सेना का कोई विमान आकर हमारे यहां बम न गिरा जाए और हमें मार के न चला जाए। इस बार आतंकवाद का खात्मा होकर रहेगा, ऐसा भारत के 130 करोड़ लोगों का विश्वास है। और उन्हें पता है कि भारत की वायुसेना हो, थल सेना हो या नौसेना, उनके अंदर इतनी ताकत है कि इस आतंकवाद के राक्षस को, शैतान को मिटाकर दम लेंगे। जय हिंद, जय भारत।